कैसे हो दोस्तों मैं हूँ दिव्यांग और आज मैं एक नए लैपटोप के बार में बताने वाला हूँ इसका नाम है Zenbook Duo इस लैपटोप के अंदर आता है dual display आपने सही सुना इसमें dual display आता है मैं बताओगा इस वीडियो के अंदर इसकी unboxing जानेंगे इसके features के बार में और क्या है इस laptop के अंदर खास चले शुरू करते हैं इसकी unboxing तो यह है Zenbook Duo का box box के अंदर है Zenbook Duo Laptop Laptop के ओपर कुछ feature को highlight किया गया है जो सबसे main feature वो है ScreenPad Plus बाकी features यहाँ पर mention किये है stylus का support दिया है इसके अंदर 10th generation का Intel Core i7 processor है ergonomic design है इस laptop की तो सबसे पहले इस laptop को मैं open कर देता हूँ तो जैसा कि आप देख सकते है यह है laptop जिसमें दो-दो screen दिखाई दे रहे है एक screen नीचे है जो touch screen है और उपर जो है main screen है नीचे की तरफ keyboard और mouse pet एक line में दिया है और देखे box के अंदर तो है यहाँ पर papers user manual है जिसके अंदर laptop की कुछ information दी गई है stylus support दिया है यानि यह जो pen है इससे आप screen के ऊपर कुछ sketching, drawing या फिर कोई type के photo ही touching कर सकते है इस pen के मदद से आप screen के ऊपर कोई भी type की touch screen activity कर पाएंगे यह pen उसके लिए ही काम आता है main screen के ऊपर यह support नहीं करेगा box के इस तरफ देखे तो charger मिल जाता है काफी compact सा charger है square दिया है तो यह सब box के अंदर आपको मिलता है अब शुरू करते हैं laptop के design से तो यह है issue zenbook duo 14 inch का यह laptop है design is laptop की ergonomic laptop open करने पर नीचे का hinge जो है वो laptop को lift करता है उपर जिसे typing experience easy हो जाता है laptop पो side से देखे तो उपर lift हुआ दिख जाएगा ports की बात कर ले जते हैं तो right side पर एक USB port दिया है एक microSD का slot है और एक 3.5 mm का jack left side पर है HDMI port एक USB type C port और एक USB type A port keyboard इसका नीचे की ज़ब दिया है secondary display है इसी लिए keyboard नीचे shift किया है और side में एक mouse pad दिया है लेकिन palm rest आपको नहीं मिलेगा इस laptop में display है इसका 14-inch LED backlit और इसके अंदर मिलता है full HD plus resolution nano edge display है slim bezels है इसके अंदर और 90% का screen to body ratio दिया है जो दूसा display है वो भी 14-inch का है लेकिन वो main display से half size का है और वही एक display है जो touch screen है दो-दो display दिये है यानि आपको multitasking इस laptop में बहुत easy हो जाएगा laptop उन लोगों के लिए बना है जो creative है sketching करते हैं drawing और multitasking दो screen है यानि multitasking easy हो जाता है main screen से secondary screen के उपर simple drag and drop करने से app को switch कर सकते है अगर आप कोई video या movie देख रहे है तो main screen पर चला सकते है और जो बाकी दूसरी चीज़ है वो secondary screen के उपर लगा सकते है जैसे कि है calculator कोई games खेल रहे है या फिर कोई web browser कोई window खोल सकते है दो screen आपको बहुत काम लगेंगे specs की बात कर लेता है तो Zenbook Duo powerful laptop है इसके अंदर है Intel का 10th generation Core i7 processor CPU दिया है इसमें quad core 10 510 new model है 2.3 GHz पर चलता है साथ में है solar GB के DDR4 RAM और 1TB का SSD ग्राफिक्स इसमें है Nvidia GeForce MX250 इसका जो अपर वेरियंट है Zenbook Duo Pro उसके अंदर मिलता है RTX 2060 ग्राफिक्स और आखिर में ये laptop आता है Windows 10 Home के साथ तो ये था Zenbook Duo का unboxing वीडियो और उसके features के बार में वीडियो कैसा लगा बताए मुझे comments के अंदर वीडियो को like और share कीजिए और चैनल को subscribe भी मैं मिलता हूँ अपने वीडियो में